नमस्कार, indrakshi dham में आप सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं। सबसे पहले हम बधाई देते हैं जिनका आज जन्मदिन है, उनको बहुत बहुत बधाई, और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है उनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिएगा, ये जीवन है, जीवन निरंतर चलता रहता है। डे बाय डे दिन बीतते जाते हैं, मिनट सेकंड घंटे बीतते जाते हैं। कब हम दो साल के थे, कब पाँच के हुए, कब पंद्रह के हुए, कब पच्चीस के हुए और कब पचास के हुए और कब पिंजरे से पंछी उड़ा, कह नहीं पाते हैं। तो जीवन कहने का भाव लगता तो है, कई बार धीमी गति से गुजर रहा है और कई बार ये भी नहीं पता लगता कि जीवन के इतने वर्ष कहाँ चले गए और हमने कुछ नहीं किया, हम कोई तरक्की नहीं कर पाए। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो जीवन में हमारे लिए अनिवार्य हैं। तो सबसे पहली बात मेरे दर्शकों, हम जीवन में कुछ ना कुछ नया, कुछ ना कुछ बड़ा हमेशा करने का प्रयास करें, जिससे हमें ये लगे कि हाँ, जीवन हमने जिया है, हाँ हमने जीवन में कुछ किया है। आज एक सवाल भी है हमारे पास। सवाल है सोमनाथ गुप्ता जी का। सवाल पूछा गया कि यदि हम पितरों को प्रतिदिन जल नहीं दे पाते हैं तो क्या शर्मा जी ऐसी स्थिति में हम क्या करें? कई बार हम ट्रैवलिंग में होते हैं, कई बार हम प्रतिदिन पितरों को नहीं जल दे पाते हैं, सूर्य को नहीं जल दे पाते हैं, तो हम ऐसी स्थिति में क्या करें? अब आप लोगों का भी ये बहुत लोगों का सवाल हो सकता है कि यदि हम प्रतिदिन सूर्य को जल नहीं दे पाते हैं तो हम क्या करें? प्रतिदिन हम पितृपक्ष को, पितरों को जल नहीं दे पाते हैं तो हम क्या करें? सबसे पहली बात तो हमारे दर्शक इस बात को समझ लें कि अपने दिमाग से बहुत सारी तकियानूसी बातें निकालने का प्रयास करें। नंबर वन, मेरा सूर्य ऐसा है, मेरा सूर्य वैसा है, मेरे सूर्य के संग राहु विराजमान है, मुझे सूर्य ग्रहण दोष बन गया है, बन गया है। लेकिन किसी ने कहा कि तुम सूर्य को जल मत देना, किसी ने कहा कि तुम्हारी अमावस्या ऐसी है, तुम पितरों को जल मत देना। देखिएगा, ये ज्योतिष के प्रकरण में बिल्कुल भ्रामक तथ्य है। ऐसा यदि कोई आपको गाइड करता है कि आपका ग्रह ऐसा है, आपको सूर्य को जल नहीं देना है, आपके पितर ऐसे हैं तो आपको पितरों को जल नहीं देना है, ये उसी प्रकार से होगा अन्याय जैसे एक भूखे को तड़फा तड़फा के मार देना और उसको रोटी ना देना।
ये बिल्कुल मिथ्या है। ऐसे संसार में बड़े डिक्टेटर लोग हुए हैं जिन्होंने कारागार में लोगों को डाला है, कैदियों को डाला है, भूखे भूखे तड़प तड़प के वो संसार से चले गए। लेकिन वो चले गए, वो उनकी आत्मा जानती है कितना उनको तड़पना पड़ा, लेकिन जिसने तड़फाया उसको परवाह नहीं है। ऐसे ही हर शास्त्र में, हर विद्या में कुछ ऐसे भी लोग विराजमान हो जाते हैं जिन्हें शायद विद्या की गहराई या वस्तु स्थिति नहीं पता होती और वो कहने वाले को कुछ भी कह देते हैं। लेकिन माइनस प्लस हमें करना आना चाहिए, हमें जीवन का गणित लगाना आना चाहिए, सच झूठ का हमें फ़र्क आना चाहिए। दिल पे हाथ रख के देखेंगे तो आत्मा यही कहेगी कि जो सूर्य प्रकाश के नियंता हैं, प्रकाश के द्योतक हैं, पूरे विश्व को प्रकाश से, रोशनी से नहला देते हैं, नियत समय पर हर देश में निकल जाते हैं, ऐसे सूर्य को हम प्रणाम ना करें जो सूर्य गेहूं की बालों को पका देते हैं, खाद्य पदार्थ हम तक सूर्य की ही कृपा से पहुंच पाते हैं, तो क्या ऐसे सूर्य को हम जल ना दें? आपका ग्रह कितना भी खराब है, क्या हम इतना अपने ग्रहों से डर जाते हैं कि हम अपने पंच देवों में से एक देव भगवान सूर्य को नमन ना करें? अगर हमने हिंदू शास्त्र में जन्म लिया है, हमने हिंदू परपाटी में जन्म लिया है, तो हम क्या सूर्य भगवान की सेवा ना करें? क्या हम सूर्य भगवान का स्मरण ना करें? और दूसरी बात, जो लोग हमारे धर्म का या हम लोगों की इस प्रकार की पूजा पाठ के क्रियाकलाप का मजाक उड़ाते हैं, उनसे कहें कि साहब, जो चीज़ संसार को सब कुछ देती हो वो तो भले ही भगवान ना हो तो भी प्रणाम करने का अधिकार है। क्या हम राजनेताओं के पैर नहीं छूते? क्या हम उनको प्रणाम नहीं करते? क्या हम अपने देश के ऐसे मूर्धन्य व्यक्ति को प्रणाम नहीं करते? वो भगवान तो नहीं है, लेकिन फिर भी हम पैर छूते हैं, फिर भी हम प्रणाम करते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें कुछ है, वो देश के कर्णधार हैं, वो देश के सूत्राधार हैं। उसी प्रकार से जो सूर्य हैं, प्रकाश के नियंता हैं, उन्हें प्रणाम करना ही बनता है, उन्हें नमन करना ही बनता है। जिन पितरों ने हमें जन्म दिया, जिन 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 दिव्य आत्माओं ने हमें इस संसार में जीना, खाना, पीना, रहना सिखाया, अगर वो हमारे पुरखे हमसे बिछड़े हुए हैं तो क्या हम उन्हें नमन ना करें? क्या उनके नाम से हम एक लोटा तिलांजलि का जल ना दें? लोग मजाक उड़ाएं, अरे वो जल पीने थोड़ी आते हैं, वो जल पीने थोड़ी आते हैं, वो जल पीने थोड़ी आते हैं। माना जल पीने नहीं आते हैं, आपने उसके पीछे छिपी एक भावना को नहीं समझा कि एक हिंदू कितना निर्मल और कितना मन से, हृदय से शुद्ध होता है कि साहब जो संसार से चले गए उनके भी नाम पे वो उनको जल देने का प्रयास करता है, उनको अन्न खिलाने का प्रयास करता है, उनके नाम से श्राद्ध करता है। इस प्रपाटी को ले लीजिए, ऐसे समझ लीजिए, तो क्या उसकी भावना को आप ठेस पहुंचाएंगे? अगर वो अपने बड़े बुजुर्गों के नाम से उनको जल देता है, वो पिए ना पिए, that is a separate issue, हमने आपकी बात को बड़ा बड़ी किया, लेकिन उस व्यक्ति की भावना देखो, उसके अंदर भाव देखो, तो जो व्यक्ति संसार से चला गया उसकी केयर कर रहा है और उसके सामने यदि कोई भूखा तड़फेगा तो क्या वो उसकी केयर नहीं करेगा?
बिल्कुल करेगा। क्यों? उसकी भावनाएं ऐसी हो चुकी हैं। इसलिए मेरे दर्शकों, बहुत सारी चीज़ें आप आए दिन सुनते हैं, जानते हैं। मेरा आपसे यही प्रयास है, सही को सही समझा समझा करें और समझने का प्रयास भी किया करें। तो सोमनाथ जी, आपने बड़ा प्यारा सवाल पूछा हमसे, मैं ज़रूर इसका आंसर दूंगा। जो लोग प्रतिदिन सूर्य को जल नहीं दे पाते, तो दिन में सूर्य कहीं ना कहीं सबको दिखते हैं, तो कम से कम एक क्षणिक, एक सेकंड लगता है, सूर्य को देख करके प्रणाम कर सकते हैं। सूर्य की तरफ कभी टॉयलेट आदि नहीं मल त्यागना चाहिए। घर में vastu के हिसाब से भी जो आप शीट रखवाते हैं, जो घर में आप जो फ्लैश कर की व्यवस्था करते हैं, तो वहाँ पर भी आपका ना पीठ सूर्य की तरफ होना चाहिए और ना मुख ही सूर्य का तरफ मल त्याग करते समय होना चाहिए। कहीं आप खेत जंगल खलियान में हैं तो भी ये व्यवस्था आप ध्यान रखें, सूर्य की तरफ ना कमर हो ना सूर्य की तरफ आपका मुख हो। दूसरी बात, ऐसी स्थिति में यदि रविवार आप घर हैं तो सूर्य को रविवार के दिन हल्का सा मीठा मिला करके जल जरूर दीजिएगा। सूर्य का जल का छींटे पैरों पर ना पड़े। कैसे दें सूर्य भगवान को जल, ये हमारा स्वतंत्र एपिसोड है, उसे आप यूट्यूब पर सुनिएगा। दूसरा सवाल, संसार से जो हमारे पितृ हमसे छोड़ करके हमारी वो पुण्य आत्माएं हमसे जा चुकी हैं, उनके निमित्त एक लोटा जल भर के जरूर देना चाहिए। सूर्य का अलग और पितरों का अलग। रोज नहीं दे सकते मत दीजिएगा, केवल अमावस्या, महीने में एक अमावस्या आती है, आफ्टर थर्टी डेज अगर एक लोटा जल हम दे देते हैं, क्या बुराई है। और बहुत लोग, जैसे बहुत लोगों के माता पिता जीवित हैं, कोई बात नहीं है, तो उनके घर का वो माता पिता करें इस चीज़ को, है ना, बड़ा कोई जीवित है तो वो इस चीज़ को करे। और यदि आपको लगता है कोई करने को तैयार नहीं है तो आप भी एक लोटा जल अपनी उन दिवंगत आत्मा, आपके पापा हैं, दादा हैं, उनसे पहले भी तो कोई आपकी चैन रही है, परदादा, फिर उनके दादा, फिर उनके दादा, कहीं से तो हम लोग, है ना, कहीं से तो हमारी चैन जुड़ी हुई है। तो हम अमावस्या की प्रातःकाल, लेकिन ध्यान रखें सूर्य का जल सेपरेट दिया जाता है, पितरों का जल सेपरेट। अब पहले किसको दें? पहले सूर्य को दे दें, फिर पितरों को दे दें। और पितृ जो जो जल दिया जाता है वो दक्षिण दिशा की तरफ अपना फेस करके, साउथ की तरफ अपना मुख करके पितरों को जल हम लोग देते हैं। ये आप सब ध्यान रखें। जल में क्या मिलाएं? थोड़ा मीठा, काला तिल, थोड़ा सा गंगा जल हो तो मिला लें, और बाकी उसमें लाल सिंदूर पितरों के जल में नहीं डाला जाता, ये ध्यान रखें। सूर्य के जल में लाल रोली, सिंदूर कुछ भी हम डाल करके, लाल फूल आदि डाल करके दे सकते हैं, और पितरों के लिए लाल फूल भी अर्पण नहीं किया जाता, ये सब ध्यान रखें। ठीक, अब देखो दर्शकों, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। बहुत अच्छा आपको इस कार्यक्रम से बहुत कुछ हम देते रहेंगे, आप चिंता ना करें, जुड़े रहें और लोगों का भी हिंदू होने के नाते जोड़ने का प्रयास करें। आइए, अब समय हो चला है आज की ध्यान साधना से जुड़ने का।
आज की ध्यान साधना में हम भगवान श्री लंबोदर विघ्न विनाशक भगवान श्री गणपति से प्रार्थना करते हैं, सभी के संकट व कष्ट दूर हों। हाथ जोड़ें, आंखें बंद कर लें। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम गंगणपतये नमः। ओम विघ्नेशाय नमः। ओम विश्ववरदाय नमः। ओम विश्वचक्षुषे नमः। ओम हिरण्यरूपाय नमः। ओम ज्ञानरूपाय नमः। ओम महाबाहेवे नमः। ओम अमित विक्रमाय नमः। ओम वेद वेदाय नमः। ओम विद्यानिधये नमः। ओम सर्वाज्ञाय नमः। ओम सर्वगाय नमः। ओम शांताय नमः। ओम वित्तेश्वराय नमः। ओम विश्वधाराय नमः। ओम सनातनाय नमः। ओम श्रीपतये नमः। ओम गंगणपतये नमः। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम नमो विघ्नराजाय सर्वसौख्यप्रदायिने दुष्टारिष्ट विनाशाय पराय परमात्मने लंबोदरं महावीर्यं नागयज्ञोपवीतशोभितम् अर्धचंद्रधरं देवं विघ्नविहुविनाशनम्। ॐ ह्रां ह्रीं हुरुं ह्रैं हरौं हरै हेरम्बाय नमो नमः। ॐ सर्वसिद्धिप्रदोऽसि त्वं सिद्धि बुद्धिप्रदो भव। ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ लंबोदराय नमः। ॐ मूषकवाहनाय नमः। ॐ गणेश ऋणं छिन्धि वरेण्यं हुम नमः फट। ओम हस्ती पिशाची लिखे स्वाहा। कवच बना लें, नेत्र बंद रखें, गुप्त मंत्र हम पढ़ रहे हैं। सामान्य रूप में आ जाए, हाथ जोड़ें, नेत्र खोल लें। भगवान श्री गणपति की असीम अनुकंपा, असीम कृपा आप सबके ऊपर बरसे, ऐसा हम भगवान श्री गणपति लंबोदर से हम प्रार्थना करते हैं। दर्शकों, प्रतिदिन इस विशेष कार्यक्रम से जुड़ें। सुबह मौका ना लगे शाम को जुड़ें, शाम को मौका ना लगे तो जब जागो तब सवेरा, बेटर देन नथिंग।
जुड़िएगा ज़रूर और इसमें एक श्रृंखला बना लें। बहुत लोगों के एक तरह से आवेदन कह लें, बहुत लोगों के ऐसे आवेदन, ऐसे नाम नंबर्स लिखे जा चुके हैं जो दीक्षा के इच्छुक हैं। तो दीक्षा समारोह कैसे रहेगा, कैसे होगा, या जो लोग दूर के हैं उनके लिए क्या व्यवस्था होगी दीक्षा की, वो सारा हम आपको समझाते रहेंगे। और दूसरी कंडीशन, दीक्षा के लिए किसी दक्षिणा की आवश्यकता नहीं होती। अगर हम किसी को गुरु बनाना चाहते हैं तो गुरु बनाने के लिए सिर्फ आपके अंदर श्रद्धा भाव और समर्पण की भावना होना अनिवार्य है। इन शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
ऑर्डर्स मेरे पास लगभग ना के बराबर थे। मेरी फैक्ट्री लग रहा था कि शायद मुझे बंद करनी पड़ेगी, कोई दूसरा बिजनेस करना पड़ेगा। मैंने नाम बहुत कमा लिया, लेकिन पैसा मेरे पास बिल्कुल नहीं। टीवी में एक छोटा सा मंत्र, अभी तंत्र मंत्र की बात हो रही थी, तांत्रिक मंत्र रहा होगा, मैं इतना अनुभवी नहीं हूँ, मैं इतना ज्ञानी नहीं हूँ। मैंने उस मंत्र को पढ़ा, रविवार के दिन उन्होंने पढ़ने के लिए बताया था। मैंने मंत्र पढ़ा, भंवर वीर भंवर वीर तू चेला मेरा, खोल दुकान कहा कर मेरा। मैंने उन दानों को बिखेरा और आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने दोपहर के समय में ही मेरे पास फ़ोन आने लगे, ऑर्डर्स ऑर्डर्स। आज की तारीख में मैं इतना परेशान हूँ, इतने ऑर्डर्स हैं मेरे पास, लेकिन आज भी मैं परेशान हूँ क्योंकि मैं उन ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता। अभी भी मुझे आपकी ही शरण चाहिए। ऑर्डर्स मेरे पास बहुत हैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।